आप अगर गूगल के फ्री Blogger के ऊपर अपने वेबसाइट फ्री में बनाए हैं, लेकिन उसको आप रैंक नहीं कर पाते हैं तो उसके अंदर आपको बहुत सारा चीज़ करने पड़ते हैं, बहुत सारा चीज़ समझने पड़ते हैं, बहुत सारा चीज़ सीखने पड़ते हैं, उसके बाद जाके आपके पोस्ट रैंक होते हैं। तो एक एक करके हम पार्ट पार्ट करके आपको PC Grabber के ये जो प्लेलिस्ट है आप लोग देख रहे हैं A to Z website making, इस प्लेलिस्ट के अंदर आपको एकदम शुरुआत से, जीरो से, इस वेबसाइट को जीरो से शुरुआत करके हमने आपको पूरी तरीके से बना कर दिखाए हैं। पूरा डिजाइनिंग, थीम डिजाइनिंग, पोस्ट कैसे लिखना है, एसईओ कैसे करना है, डोमेन कैसे कनेक्ट करना है, वो सारे के सारे चीज बताए हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर अगर गूगल के ऊपर जाके मैं आपको दिखाने के वास्ते जैसे कि न्यूज सर्च करता हूँ तो यहाँ पर बहुत सारा वेबसाइट हमारे सामने आ जाते हैं। एक वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं ताकि आप लोग और भी अच्छे तरीके से समझ पाओ। इसके अंदर नहीं दिखा रहे हैं, चलिए कुछ और वेबसाइट ओपन करते हैं जिसके अंदर दिख जाए वही मैं आपको दिखाऊंगा। भाई न्यूज के अंदर मुझे नहीं मिला था, इसी वजह से मैं कोई दूसरा कीवर्ड सर्च कर लिया, जैसे कि top ten best apps for Android, यहाँ पे मैंने सर्च किया। अब नीचे की तरफ कोई सा भी एक वेबसाइट को ओपन करते हैं, दो तीन वेबसाइट ओपन करेंगे, जिसके अंदर मिलेंगे वही मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पर एक वेबसाइट लोड होने के बाद आप लोगों को मैं दिखाना चाहूंगा, ये जो देखिए क्विक लिंक्स, यहाँ पे इसे कहते हैं Table of Content, लोग इसी नाम से इसको पहचानते हैं। बेसिकली यहाँ पर essential apps, customization apps, audio and video apps. अगर आप नीचे आओगे यहाँ पर देखिए एसेंशियल एप्स, उसके नीचे आओगे यहाँ पर आपको, अरे बाप रे, यहाँ पर आपको दिखने के लिए और भी मिल जाएंगे, जैसे कि ये पेज कैसे लोडिंग हो गया भाई। अब यहाँ से थोड़ा सा नीचे आएंगे एंड नीचे आने के बाद आपके सामने यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए कस्टमाइजेशन एप्स ऐसे आ गए हैं। अब नीचे जैसे आप लोग आओगे उसके बाद यहाँ पर आपको ये देखिए ऑडियो एंड वीडियो एप्स, इन सारी चीजों को लिस्टिंग करके आप अपने वेबसाइट के ऊपर अपने टाइटल को ऐसे अगर बनाओगे तो अगर कोई यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली इस टैब के ऊपर आ जाएंगे। अगर कोई एकदम लास्ट में जाना चाहेंगे, रीड, रीडिंग एप्स के बारे में जानना चाहेंगे तो बिल्कुल नीचे रीडिंग एप्स के अंदर चले जाएंगे। तो बेसिकली ये जितने भी चीज है ये अगर वर्डप्रेस के अंदर कोई बनाना चाहते हैं तो बहुत आसान चीज है, लेकिन उसी को अगर आप Blogger पोस्ट के अंदर बनाना चाहते हैं तो बहुत ही मुश्किल हो जाते हैं आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे कोडिंग की जरूरत होते हैं। लेकिन आपके लिए ये डिफिकल्ट नहीं होगा, क्योंकि इसके लिए जो भी कोड आपको चाहिए होगा, जिस कोड की रिक्वायरमेंट्स होंगे वो सारे के सारे कोड मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर दूंगा। अब कोड की बात किया जाए तो ये कोड आपको चाहिए होगा, जो कोड मैंने यहाँ पे कॉपी करके रखा हुआ है, इस कोड को आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिखने के लिए मिल जाएंगे। और एक चीज मैं आपको बीचों बीच बताना चाहूंगा, यहाँ पर मैं आपको एक पोस्ट को ओपन करके बता देता हूँ। इस पोस्ट को अगर मैं ओपन करता हूँ, यहाँ पर नीचे की तरफ आते ही देखिए यहाँ पर एफ ए क्यूज आ चुका है। अगर यहाँ पे कोई क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली ऐसे ओपन होते जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे आप एफ ए कैसे अपने Blogger website के ऊपर ऐड करोगे उस बारे में हमने डेडिकेटेड वीडियो बना रखे फुल एफएक्यू की कोड भी फ्री में आपको प्रोवाइड की है। यहाँ पर आई बटन पे आपको वीडियो आ रहा होगा, यहाँ पे क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं आपको कैसे यहाँ पर ये जो Table of Content है आपको कैसे डालना है। मानो ये जो post है इसके ऊपर हमने एफएक्यूज डाले थे, लेकिन यहाँ पे कोई भी Table of Content नहीं है। यहाँ पर हम लोग आपको Table of Content डाल के दिखाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना ये है, आपको जाना होगा अपने थीम सेक्शन के ऊपर। आपको थीम के ऊपर जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा एडिट HTML के ऊपर। अब यहाँ तक क्लिक करने के बाद मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर जूम करेंगे एंड कंट्रोल एफ दबाएंगे। जैसे गाइस कंट्रोल एफ दबाएंगे यहाँ पे एक सर्च बॉक्स ओपन हो जाएंगे। अब इस सर्च बॉक्स के ऊपर आपको क्या सर्च करना है ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर आपको मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। ये जो है यहाँ से आपको यहाँ तक कॉपी कर लेना है। यहाँ से यहाँ तक कॉपी करने के बाद सर्च के ऊपर डालना है एंड यहाँ पे आपको वो सर्च कर लेना है। अब यहाँ पे जैसे कि गाइस आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर है ये कोड, जिस कोड के बारे में हमने आपको बताया था। ये वाला कोड जो है आप बिल्कुल एज it is यहाँ पे ढूंढ लिए। अब इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पे आपको एक बार एंटर दबाना है। जैसे गाइस आप लोग एंटर दबा देते हैं एंड आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है इतना तक, ठीक है। कॉपी करने के बाद आप लोग जाओगे यहाँ पर जहां पे आपने एंटर दबाए थे, ये जो एंटर हमने यहाँ पे दबाए हैं, सबसे पहले यहाँ पर इस खाली जगह पे आपको इस कोड को पेस्ट कर देना है। जैसे गाइस हम लोग पेस्ट कर देते हैं उसके बाद यहाँ पे एक काम हमारा हो चुका है। अब दूसरे काम के बारे में बात करेंगे, दूसरा चीज के बारे में बात करेंगे, अच्छे तरीके से समझ लेना ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। अब दूसरा चीज ये है, आपको यहाँ पे ढूंढना है ये जो बॉडी है, इस बॉडी को आपको ढूंढना है, ये बॉडी कहाँ पर है। तो इसको कॉपी कीजिए, कॉपी करने के बाद आप जाइए थीम के ऊपर, कंट्रोल एफ दबाइए, यहाँ पर बॉडी को पेस्ट कर दीजिए एंड इसको एंटर दबाइए। जैसे गाइस एंटर दबाओगे यहाँ पे आपको बॉडी दिखने के लिए मिल जाएंगे। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, ये जो script और बॉडी होंगे, अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, बॉडी टैग के ऊपर आपको इसको पेस्ट करना होगा। अब कौन से कोड को पेस्ट करना होगा, यहाँ पर देखिए ये बॉडी के नीचे यहाँ से script से आपको ये जो script तक इसको कॉपी कर लेना है। ध्यान रहे script से script तक इतना ही आपको कॉपी करना है, बॉडी को छोड़ देना है। अब कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसको डाल दीजिए। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे डाल देते हो, अब आपको यहाँ पे काम खत्म हो जाते हैं। उसके बाद आपको सेव बटन के ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप लोग सेव के ऊपर क्लिक कर दोगे, यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम लेगा प्रोसेसिंग में, आपके सामने जो भी होगा वही सामने दिखाएंगे। यहाँ पर सेव जैसी हो जाएंगे उसके बाद हम आपको बैक करने के लिए बोलेंगे। जैसे बैक कर देते हैं, अब इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। इसको छोटा करने के बाद हम जाएंगे post के अंदर और यहाँ पर देखिए अभी भी अगर हम इस पेज को रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पर इसको रिफ्रेश कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी Table of Content नहीं दिखा रहा है, कोई भी Table of Content नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इस post के अंदर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको सबसे पहले यहाँ पर हमें करना ये होगा, मानो Table of Content होता क्या है, बेसिकली सबसे ऊपर रहना चाहिए ताकि लोगों को सुविधा हो। तो इसी वजह से हम इसको सबसे ऊपर रखने के लिए हम क्या करेंगे, बेसिकली हम इस जगह पे ये जो इंस्टॉल करके आ रहा है इसके नीचे यहाँ पे डालेंगे। तो तीन बार यहाँ पे एक दे देते हैं ताकि लोगों को आसान हो जाए। और उसके बाद आपको जाना होगा यहाँ पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद HTML व्यू पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे कंट्रोल एफ दबाओ और वन वन वन, जैसे कि मैंने वन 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 टाइप किया तो इस केस पर अगर आप जीरो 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 टाइप करते हैं तो उस हिसाब से ढूंढ लेना। ये रहे हमारा वन वन वन। अब करना ये है, ये जो नीचे स्टेप थ्री वाला कोड है इसको कॉपी कर लेना है और जितने भी कोड आपको काम पे होगा वो step one, step two, step three करके मैंने आपको प्रोवाइड की है ताकि आप लोगों को और भी आसान हो जाए। तो इस कोड को हम कॉपी करेंगे लास्ट वाला और इसको आके ना ये एक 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 जो डाला था इसको डिलीट करेंगे एंड यहाँ पे उस कोड को डाल देंगे। तो कोड हमने डाल दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर कंपोज व्यू करेंगे। जैसे कंपोज व्यू करते हैं यहाँ पे कुछ नहीं दिखाएंगे, अपडेट के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। ये सेव हो चुका है। अब हमें ये पोस्ट जो है पोस्ट को एक बार रिफ्रेश करना होगा। जैसे गाइस रिफ्रेश किए हैं यहाँ पर देखिए हमारा आ चुका है Table of Content. यहाँ पर देखिए हमने जितने भी यहाँ पर मेनू बनाए हैं, how to use RMC call recorder, यहाँ पर ये आ चुका है। उसके बाद लास्ट वाला RMC call recorder old version how to install, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो लोग देखो यहाँ पे पहुंच जाएंगे। ये जो है यहाँ पे लोग पहुंच जाएंगे। तो ये लास्ट वाला है कुछ इस तरीके से अपने Table of Content बनाकर लोगों को आप और भी आसानी से अपने Blogger website के लिए मतलब और भी कमाल के एक फीचर्स आप लोग प्रोवाइड कर सकते हो ताकि यूजर को और भी अच्छा लगे। यहाँ पे क्लिक करके तुरंत वहां पे पहुंच सकते हैं। अगर आप मोबाइल व्यू के बारे में बात करोगे तो यहाँ पर क्लिक करके अगर हम इसको मोबाइल व्यू करते हैं तो आपके सामने नजर आ जाएंगे। जैसे कि अगर आप देखोगे यहाँ पर देखो ये आपका Table of Content हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप Table of Content बहुत ही इजी तरीके से ऐड कर सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहां पे आपको इस Table of Content code मिल जाएंगे। PC Grabber चैनल के ऊपर आपको कुछ ऐसे वीडियोस मिलेंगे जो आपको डिजिटल लाइफ के लिए बहुत ही काम के होंगे, अनोखा होंगे। मैं यहाँ पर अपने आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग जर्नी के एक्सपीरियंस को एज इट इज शेयर करता हूँ। मैंने भी कभी जीरो से शुरुआत किया था, इसी वजह से आपको समझाने में आसानी हो जाते हैं। यहाँ पर यूट्यूबर बनने के लिए, यूट्यूब से पैसे कमाने के लिए सारे टिप्स आपको रहेंगे। यहाँ पर A to Z website making, search console के एरर के बारे में, एडसेंस के सेटअप के बारे में, फोटोशॉप वीडियो एडिटिंग के बारे में और भी कंप्यूटर के फीचर्स, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर सेटिंग्स के बारे में सारे के सारे आपको ऐसे वीडियोस दिखने के लिए मिलेंगे जो आपको सचमुच काम पे आएंगे। मेक श्योर गाइस, नया चैनल है, सपोर्ट करना, सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके हमें बता सकते हैं आपको अगर किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है, किसी भी टॉपिक के ऊपर हम कवर करना चाहें तो प्लीज गाइस कमेंट कर देना। ऐसे कौन से चीज आप अपने Blogger के ऊपर कस्टमाइज करना चाहते हैं, कौन से कोड के बारे में आप लोग जानकारी चाहते हैं, कौन से कोड आपको चाहिए, जरूर हमें बताना, हम उस टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे। PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, bank details, mobile number, password, email address कुछ नहीं मांगते। तो ऐसी चीज कभी भी हमारे वीडियो के कमेंट पे या फिर हमारे ईमेल एड्रेस पे मत डाला करिए।